माघंटेश्वरी मंदिर प्राकृतिक वातावर्ण से घिरा यह मंदिर पुरीसा राज्य के संबलपुर शहर में महा नदी के तटपर स्थित माघंटेश्वरी मंदिर संबलपुर के सबसे पवित्र और सुन्दर स्थानों में से एक है और यहां आसपास के क्षेतर में एक बहुत प्रसिध मंदिर है इस मंदिर क्षेतर की विशेष्टा चारों और लटकी हुई हजारों घंटियां हैं मनो कामना पूरी होने पर लोग म मा को घंटी देते हैं दैविय शक्ती को कुछ अर्पित करने का यह एक बहुत ही अनोखा तरीका है मंदिर के चारों तरफ घंटी होने की वज़े से इस मंदिर का नाम घंटेश्वरी हुआ है चारों तरफ घंटियां होने के वज़े से यहां पर एक अनोखा आवास आती र शुरुवाती नाविकों द्वारा किया गया था यह उरीसा के सबसे पुराने मंदिरों में से एक है घंटेश्वरी मंदिर को जाने के लिए दो रास्ता है एक रास्ता चिपिलिमा जल बिद्युक कारखाना से होते हुए एक पतला रास्ता से मंदिर जा सकते हैं और दूसरी रास्ता पहाडी के नीचे से उपर तक चड़ के जा सकते हैं। इस मंदिर की एक तरफ महानदी और दुश्री तरफ एक पहाड है। कीराकुद जल भंडार से निकला हुआ पावर केनाल घंटेशवरी मंदिर के पास चिपिलिमा में कतम हुआ है। चिपिलिमा जल बिद्युद कारखाना से निकलता हुआ पानी देखने में बेहद ही सुंदर है। मा घंटेशवरी और चिपिलिमा जल बिद्युद कारखान को देखने के लिए राज्य और राज्य बहार से बहत लोग आते हैं। मा का आशिरवाद लेने और इस अध्भुत स्थान के शांतिकूर्ण और प्राकृतिक वातावर्ण का आनंद लेने के लिए घंटेश्वरी मंदिर जरूर आए।